साहब अगर आदमी रात को सोए और सुबह ना उठे तो बात अलग है।
हम्म?
हम्म।
ठीक है।
लेकिन उठ जाए अगर अगर उठ जाए ठीक ठाक उठ जाए उठा मतलब he is there in this world तो सुबह उठ के पहला काम उसको क्या करना चाहिए?
बड़ी बात आपने कही है, सवाल बड़ा अच्छा आपने रखा है। एक बात आजकल बहुत चल रही है कि रात को अच्छा वाला सोया था, सुबह उठा ही नहीं।
Correct बहुत बहुत बहुत।
ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। ये क्यों हो रहा है मैं आपको बताता हूँ कि डायबिटीज़ जो है, शुगर का जो रोग है, कुछ ऐसी और बीमारियां भी हैं जिनकी दवाइयाँ चल रही हैं पेशेंट की, और वो डॉक्टर से जाके कंसल्ट ही नहीं करता, वो दवाइयाँ खाई जा रहा है। और दवाई का फोबिया बन गया कि अगर मैं नहीं खाऊंगा पता नहीं क्या होगा। पर वो दवाई जो रोग को कम कर रही है वो एक दिन इतना कम कर देती है
You are right sir you are right मैं आपको जनरली बता रहा हूँ जनरली मेरे फादर इन लॉ डायबिटीज़ के पेशेंट रोज़ डायबिटीज़ का इंजेक्शन भी लेते हैं एक दवाई भी खाते हैं।
जी ना। तो हाँ हाँ। हम्म।
अभी कोई दस आठ दस दिन पहले वो बाथरूम में गए और गिर गए।
ठीक है।
जब गिर गए तो डॉक्टर के पास लेकर गए। We thought के शुगर का प्रॉब्लम है।
हम्म।
हम्म है
मालूम पड़ा कि शुगर है ही नहीं। डायबिटीज़ खत्म हो गई फिर भी दवाई ले रहे थे वो।
ले रहे थे जब,
पर ये एक्चुअली काफी लोगों में हो रहा है। मेरे फादर इन लॉ के साथ भी, भी यही हो रहा था कि खत्म हो गया था but he was still taking sugar का मेडिसिन।
हाँ। या हाँ, तो हम कहते हैं कि कम से कम शुगर को घर पे ही टेस्ट करते रहो, कुछ तो पता हो कि आपको है कि नहीं है।
टेस्ट करो।
दवाई वही खा रहे हो, हज़ार मिलीग्राम हज़ार मिलीग्राम, तो वो एक दिन तो नुकसान होना ही होना है साहब।
हम्म, वही हाँ। हम्म
और मैं कहता होता हूँ पेशेंट जितने भी हमारे सेंटर पे आते हैं, डॉक्टर जो करते हैं हमारे करें, मेरा रोल होता है उनको अवेयर करना, क्योंकि मैं उनको ये बताता होता हूँ कि हफ्ते में कम से कम सात दिन में एक दिन दवाई छोड़ दो, व्रत कर दो दवाई का कि खानी नहीं है, कुछ नहीं होगा।
हम्म।
एक दिन छोड़ेंगे, फिर अगले हफ्ते छोड़ेंगे, अगले हफ्ते छोड़ेंगे, जब देखेंगे मैं तो ठीक हूँ, तंदुरुस्त हूँ, तो उनके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा कि दवाई छोड़ के भी मैं जिंदा हूँ और तंदुरुस्त हूँ, क्योंकि एक दिन में सारी चीज़ें डिटॉक्सीफाई हो जाती है।
करेक्ट।
तो उसके बाद क्या होता है कि पेशेंट को एनर्जी आती है। लेकिन अगर पेशेंट आयुर्वेदिक में है, आयुर्वेद में काम कर रहे हैं, तो उसको कोई भी चीज़ खाए, अब जैसे हल्दी खाएगा तो क्या करेगी, कुछ नहीं करेगी, जो सारी उम्र खाए, खाते ही हैं डेली।
हम्म।
अगर वो मान लो जामुन का खा रहा है पाउडर, तो क्या करेगा, जामुन का पाउडर है, कुछ नहीं करेगा, नुकसान तो नहीं करेगा। तो आयुर्वेद में हमारे जो वैद्य हैं उन्होंने डायबिटीज़ के लिए, जैसे आपका पहला सवाल था कि गोयल साहब जो सबसे आदमी जब उठ जाए तो सबसे पहला क्या खाए, अब क्या खाते हैं लोग, चाय उसके साथ बिस्किट खा लिए या कोई ब्रेड खा लिया, कुछ भी अंडा वगैरह
क्या खाना हम्म। हम्म, अंडा। हम्म।
मैं गर्म पानी पीता हूँ पाँच छः गिलास।
आमलेट खा लिया, आप गर्म पानी पी लेते हो।
पाँच छह ग्लास क्यों?
तो हाँ तो ठीक है, बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग पी रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर सबसे पहला फूड जो है वो आंवला खाया जाए साहब,
हम्म।
आंवला।
कोई भी लीवर फ्रेंडली चीज़ आंवला, चाहे वो भूमि आंवला है, चाहे वो फ्रेश आंवला है, चाहे वो आंवले का जूस है, चाहे वो आंवले का पाउडर है,
एक वो आंवला की कैंडी भी मिलती है आजकल।
कैंडी है, आपको आपको स्वाद लेने की पड़ी रहती है।
पर सिर्फ आंवला और कुछ नहीं।
आप दवाई खाओ ना, मिठाई मिठाई खाते हैं तो मतलब कैंडी खाते हैं बच्चों को खिलाने के लिए कि वो स्वाद स्वाद में खाते हैं, आंवले का मुरब्बा खा लेते हैं,
मैं भी मैं भी ऑप्शन मांग रही हूँ। हम्म हम्म
हाँ।
कैंडी खा। अगर हम हम लोग भी वही करेंगे तो फिर बच्चे क्या करेंगे, है ना। तो मतलब ये है कि हमें क्या चाहिए कि आंवले का पाउडर ही ले लो, और आंवले का जूस आता है बहुत अच्छी अच्छी कंपनियों का, वो लेके रखो, थर्टी एम एल जूस ले लो, जैसे पीने वाले थर्टी एम एल पानी मिला के पीते हैं,
हम्म।
बिल्कुल
वैसे पानी मिला के सवेरे सवेरे आंवले का जूस पी लो।
ठीक
तो उससे क्या है कि आपके लीवर को ताकत मिलती है। जब लीवर स्वस्थ रहेगा तो आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। नहीं, मैं तो यही कहता हूँ कि भाई आ, मस्त रहा करो, मस्त रहने से भी तो ज़िंदगी बनती है।
बिल्कुल सर।
मस्ती जिंदा है तो हस्ती जिंदा है, वरना सारी दुनिया <laughs> ज़बरदस्ती जिंदा है।
बिल्कुल।
वाह।
क्या बात कही आपने, वाह।
तो तो अगर आपने अच्छे से जीना है तो खाना सबसे पहला जो आप अच्छा खा लोगे, उसके बाद चाहे कुछ भी हो। हम कहते नहीं कि सुबह सुबह बोनी करनी है, दुकानदार कहता है
बिल्कुल।
हम्म अच्छी होनी चाहिए।
तो बोनी अच्छी हो गई तो वो अच्छा ही दिन जाएगा।
आपके
हम्म।
तो
एग्जाम्पल्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे।
हाँ बड़े अच्छे हाँ।
तो एग्जाम्पल वही होनी चाहिए जो सेट हो जाए, है ना,
हाँ हाँ।
हाँ जो लोगों को समझ में आए, सही बात।
समझ में आए। अब समझ ही ना आए तो एग्जाम्पल क्या। अब जैसे ये है, इसमें हमने डाला हुआ है भूमि आंवला पाउडर बनाया। अब बहुत सारे इतने लेजी हैं कि गोयल साहब को ऑर्डर करते हैं, मंगा ही लेते हैं, है ना।
हम्म।
जो गोयल साहब बता रहे हैं शायद वो उससे ज़्यादा बढ़िया होगा जो बता रहे हैं। चलो आपकी ये भी इच्छा पूरी करते हैं कि इसके अंदर क्या है कि भूमि आंवला पाउडर, फिर इसके अंदर प्रवाल पिष्टी और गुदंती भस्म, ये चीज़ें जो हैं ये बॉडी को एक्टिव रखने में काम करती हैं। और ये सुबह सुबह एक चम्मच, जैसे आप गर्म पानी पीते हो, अगर आपने उसमें मिला के पी लिया तो आप कहोगे जन्नत आ गई है ज़िंदगी भर।
ये आंवले का पाउडर।
हाँ, शरीर के अंदर एक बहुत गुड फ्रेशनेस आएगी, आपको पता चलेगा कि भूख अच्छी लग रही है, कुछ भी खाऊं हजम हो रहा है। तो जब खाया पिया हजम होगा तो पेट भी अंदर, शरीर भी सेट, हर चीज़ में अच्छा लगता है और भागने दौड़ने में सांस भी नहीं फूलता।
हम्म।
तो ये सबसे पहला फूड है कि भूमि आंवला जो है, भू अमृत पाउडर जो है, अगर वो लोग खा लेते हैं, इसको लेने के लिए भाई गूगल पे जाके ले सकते हो, या फिर आप खुद बनाइए घर पे। भू अमृत पाउडर को लेने के लिए वैद्यवान डॉट कॉम पे जाना पड़ता है, तो ये घर पे बैठे बिठाए मिल जाता है। इतनी है
अच्छा ये बताइए, ये यहाँ पर मैं कब से देख रहा हूँ, ये मेरे सामने एक बोतल पड़ी है, शीशी पड़ी है, एक्स प्लस गोल्ड लिखा है इसके ऊपर, एक्स प्लस गोल्ड, ये क्या चीज़ है?
जी। हम्म, वही चीज़ उठाएंगे आप जो आपके मतलब की है, बताता हूँ, दिखाना जरा।
जैसे फॉर एग्जांपल
फॉर एग्जाम्पल ये ये मतलब बुड्ढों को जवान करता है और जवानों को नौजवान करता है।
हम्म नॉटी बॉय।
लाइए मुझे दे दो यार।
सच में?
नहीं नहीं मैं इसे मैं किसी और को दे दूँगा मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है।
हाँ हाँ नहीं नहीं ऐसे ही सारे ऐसे ही।
अच्छा।
आ, आ, जब कोई लेने आता है ना तो सारे ऐसे ही बोलते हैं कि मेरे ना एक पड़ोसी हैं उनको चाहिए था वो लेने आया था मैं।
हम्म, चाहिए हम्म।
कई पड़ोसी के लिए तो कोई पानी ना लेने जाए
हाँ।
हाँ।
तू तू दवाई वो भी है तो ज़रूरत हाँ ये तो पक्का इनको देना ही है हाँ।
आप ये लेके जाओगे एक्स प्लस गोल्ड अच्छा।
एक्स प्लस गोल्ड जो है ना ये उन जो जिसको डायबिटीज़ हो जाती है मैं आपको बताता हूँ जिसको शुगर हो जाती है चाहे वो महिला है चाहे पुरुष है दोनों की जो सेक्सुअल एक्टिविटी है वो बिल्कुल डेड हो जाती है। क्यों? उन जिसको शुगर हो जाती है अपने देश की ये प्रॉब्लम है कि वो पहले तो अपने बच्चों को बताने लग जाता है अभी शुगर हुए दस दिन नहीं हुए बताने लग जाता है मेरे फलां जगह पैसे पड़े हैं बेटा ये प्रॉपर्टी है अपनी बेटा अगर मुझे कुछ हो गया ना तो तुम देख लेना।
हम्म।
जबकि शुगर ही हुई है और जो शुगर का समझदार पेशेंट है ना मैडम वो दुनिया का सबसे ज़्यादा जीवन जीता है जो सियाना शुगर का क्योंकि शुगर उसको ही होती है जिसको भगवान ने तंदुरुस्त और ज़िंदा रखना है।
हम्म।
क्यों? वो कहता है अब इसका खाना पीना सेट हो गया। वो फिर सोच समझ के खाता है।
हम्म।
और जो और वो लंबी ज़िंदगी और जो शुगर होने के बाद कहता है ये तो होती रहती है
करेक्ट सही बात है। ये करेक्ट।
हाँ।
मरे लगा यार पैग खा इसके साथ चिल्ली चिकन। तो फिर वो तो देखो उसका तो चिल होना ही है सब कुछ।
हाँ।
हम्म।
तो ये जो चीज़ें हैं तो खाने पीने का मैनेज करती है और उसकी जो मैरिड लाइफ ख़राब होती है उसके लिए एक्स प्लस जो कैप्सूल है वो पुरुषों के लिए बनाया गया। ये देना ही देना होता है डायबिटिक पेशेंट को, क्योंकि उसके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ट होता है कि यार गोयल साहब के पास आए हैं, एक बात तो बनी कि ये मैरिड लाइफ वापस आ रही है। ऐसी उसकी जो वाइफ है उसको भी देते हैं, उसके लिए हमने बनाया नारी गज केसरी। नारी गज केसरी, नारी के अंदर गज के समान शक्ति आती है तो वो उसके लिए बनाया तो दोनों को देते हैं। फिर हम उनको बोलते हैं भैया हमारी दवाइयों पे पैसे चाहे लेट खर्च लेना, पहले थोड़ा हनीमून बना के आओ। तो तो जीवन जो है वो जितना मैंने पहले नहीं बोला कि मस्ती ज़िंदा है तो हस्ती ज़िंदा है, वरना सारी दुनिया ज़बरदस्ती ज़िंदा है।
हम्म।
अगर आप मस्त रहोगे तो बीमारियाँ तो आपसे कोसों दूर भागेंगी।
सही बात है।
जब आप ऐसे सेल्फ
इनका तो इनका तो दिल तो बच्चा है जी।
बिल्कुल बच्चा है जी और बंदा भी सच्चा है जी।
हम्म। हाँ एकदम।
सर खुश रहता हूँ।
हाँ।
बस।
तो भगवान करे जी आप ऐसे ही खुश रहो, ऐसे लोगों को खुश करते रहो और ऐसे हमारे शो में आते रहो, हम तो हमेशा चाहेंगे।
हम्म। हम्म।